पिछली वीडियो में हमने पॉलीसैकेराइड को देखा था, थोड़ा सा उसको रिवाइज कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम आज उसके स्ट्रक्चर को देखेंगे, जो स्ट्रक्चर मेन है क्योंकि Paper में वही पूछा जाता है और वही आपको बनाना पड़ेगा। सो इस वजह से हम स्ट्रक्चर को देखेंगे। उससे पहले एक बार हम थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। तो बात आई कि पॉलीसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड आया कहाँ से, तो आपको पिछली वीडियो में बता दिया गया है कि आपको पता है कि Carbohydrate जो कि तीन पार्ट में, मोस्टली तीन पार्ट में डिवाइड होता है, क्लासिफाइड होता है। एक आपका मोनोसैकेराइड, दूसरा आपका डाइसैकेराइड और तीसरा आपका पॉलीसैकेराइड। चूँकि पॉलीसैकेराइड के अंदर ही आपका ओलिगोसैकेराइड रख दिया जाता है, इस वजह से हमें पता नहीं चलता है। लेकिन ऐसे अगर देखा जाए तो आपका होता है चार तरीके का, एक आपका मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड, ओलिगोसैकेराइड और फिर आपका पॉलीसैकेराइड। किसमें क्या क्या था वो भी समझ लीजिए। मोनोसैकेराइड आपके एक शुगर मॉलिक्यूल के कंबाइन होने से बनते हैं। डाइसैकेराइड जब मोनोसैकेराइड के दो मॉलिक्यूल आपस में कंबाइन होते हैं तब आपका डाइसैकेराइड का फॉर्मेशन होता है। वैसे ही ओलिगोसैकेराइड की बात की जाए, मोनोसैकेराइड के तीन या तीन से लेके दस के बीच में मॉलिक्यूल कंबाइन होकर आपके ओलिगोसैकेराइड का फॉर्मेशन करते हैं और दस से अधिक, मोर देन टेन, तो दस से अधिक मोनोसैकेराइड आपस में कंबाइन होकर पॉलीसैकेराइड का फॉर्मेशन करते हैं। आपको भी पता होगा कि पॉली का मतलब होता है मैनी, मैनी सैकेराइड यानी कि मैनी शुगर, यानी कि बहुत सारे मोनोसैकेराइड या बहुत सारे शुगर के मॉलिक्यूल आपस में कंबाइन होकर पॉलीसैकेराइड का फॉर्मेशन करते हैं। सिंपल सी बात थी, ये हमने समझ ली है। फिर उसके बाद हमने देखा था कि पॉलीसैकेराइड की क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, वो हमने जाना था, वो आप पिछली वीडियो में देख लीजिएगा। अब बात करते हैं, हमने जाना कि पॉलीसैकेराइड दो प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से, एक आपके होमोपॉलीसेकेराइड, एक आपके हेट्रोपॉलीसेकेराइड। होमोपॉलीसेकेराइड यानी कि अगर सेम मोनोमर से मिलकर बना हो, सेम मोनो, अ, सैकेराइड से मिलकर बना हो, सेम मोनोसैकेराइड से मिलकर बना हो, तब वो कहलाता है आपका होमोपॉलीसेकेराइड। और अगर डिफरेंट डिफरेंट मोनोमर से या डिफरेंट डिफरेंट मोनो, अ, सैकेराइड से मिलकर बना हो तब वो आपका हेट्रोपॉलीसेकेराइड कहलाता है। अब और जान लीजिए थोड़ा सा, होमोपॉलीसेकेराइड को भी टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, एक आपका स्ट्रक्चरल, दूसरा आपका स्टोरेज पॉलीसैकेराइड। ठीक, एक आपका स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड और एक आपका स्टोरेज पॉलीसैकेराइड, उसे भी समझ लीजिए। ये सिर्फ आपके ऊपरी नॉलेज के लिए, आपको पता होना चाहिए हर चीज़। बाकी जो पूछता है वो मैंने आपको बता ही दिया है कि उसके स्ट्रक्चर के पूछने की ज़्यादा चांसेस हैं, लेकिन अगर शॉर्ट में पूछ दिया कि पॉलीसैकेराइड को भी कितने पार्ट में बांटा गया है, तो पॉलीसैकेराइड को दो पार्ट में, कौन-कौन सा, होमोपॉलीसेकेराइड और हेट्रोपॉलीसेकेराइड। और हेट्रोपॉलीसेकेराइड को भी टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, किसमें किसमें, स्टोरेज पॉलीसैकेराइड और स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड। एकदम डाउट क्लियर।
चलिए अब जान लीजिए कि क्या होता है स्टोरेज और क्या होता है स्ट्रक्चरल। चलिए अब देखिए कि स्टोरेज पॉलीसैकेराइड का एग्जाम्पल क्या है। तो आपके स्टोरेज पॉलीसैकेराइड होते हैं जैसे स्टार्च हो गया, ग्लाइकोजन हो गया, ये क्या है, ये आपके स्टोरेज पॉलीसैकेराइड हैं। अब मन में एक क्वेश्चन उठेगा और उठना भी चाहिए कि क्यों ये स्टोरेज पॉलीसैकेराइड हैं, क्या ऐसा काम कर दिया था इन लोगों ने कि इनको स्टोरेज कहा जा रहा है। तो उसका रीज़न समझिए। देखिए ये आपके लीवर और मसल्स के अंदर स्टोर रहते हैं, स्टोर रहते हैं, इसी वजह से ये स्टोरेज पॉलीसैकेराइड हैं। बात समझ में आई? ये आपके लीवर और मसल्स के अंदर स्टोर रहते हैं, इसी वजह से ये स्टोरेज पॉलीसैकेराइड हैं। अब उसकी और मीनिंग समझिए। देखिए ये हमारे लीवर और मसल में स्टोर रहते हैं और जब हमारे बॉडी को फंक्शन करने के लिए, कार्य करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है तो ये एनर्जी में कन्वर्ट हो जाते हैं। बात समझ रहे हैं? जब हमारे बॉडी फंक्शन को एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है तो ये एनर्जी में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है, इसी वजह से कहा जाता है। अब जैसे आपको पता है कि जो स्टार्च है वो प्लांट के अंदर पाया जाता है और जो आपका ग्लाइकोजन है वो एनिमल्स यानी कि हम लोगों के अंतर्गत पाया जाता है और यही आपका ऊर्जा का माध्यम है, ठीक है। ऊर्जा का हम लोगों में जब ग्लाइकोजन में हो जाता है तो वो स्टोर रहता है और शरीर की आवश्यकता के अनुसार ये ऊर्जा में कन्वर्ट होता रहता है। अगर आपने रेस्पिरेशन पढ़ा होगा तो वहाँ पे आप ग्लाइकोजन का इम्पोर्टेंस जानते होंगे। वैसे ही प्लांट के अंदर स्टार्च ये काम करता है। अब बात करते हैं ज़रा स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड की, वरना हम इन्हीं सबों में रह जाएंगे और आज भी वो चीज़ नहीं देख पाएंगे क्योंकि उसे देखना ज़्यादा ज़रूरी है। तो आइए स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड समझिए। तो इसके एग्जाम्पल हो जाते हैं आपके सेलुलोज, काइटिन। ये क्या है? ये स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड के एग्जाम्पल हैं। अब इसमें क्या बात आएगी, इसकी बस सिंपल सी मतलब ये है कि ये स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड इसलिए हैं क्योंकि ये सेल वॉल के अंदर पाए जाते हैं। जो प्लांट की सेल वॉल होती है उसमें आपका सेलुलोज पाया जाता है और आपको पता भी होगा कि प्लांट की सेल वॉल सेलुलोज की बनी होती है। और वैसे ही जो आपका काइटिन है वो भी एक तरीके से स्ट्रक्चरल है, क्योंकि ये क्या कर रहा है, ये किसी चीज़ का स्ट्रक्चर बना रहा है, स्ट्रक्चर बना रहा है, इसीलिए ये क्या हो गया, स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। ये किसी चीज़ की संरचना को बनाने का काम कर रहा है। जैसे आपने अभी जाना कि प्लांट की सेल वॉल जो होती है वो सेलुलोज की बनी होती है, तो वो क्या कर रही है, सेल वॉल उनके स्ट्रक्चर को तैयार करती है, इसी वजह से स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड। उम्मीद करता हूँ दोनों का मतलब समझ गए होंगे कि क्यों स्टोरेज और क्यों स्ट्रक्चरल।
अब आते हैं हम अपने कुछ एग्जाम्पल के और। सबसे पहले हम स्टार्च देखेंगे, उसके बाद ऐसे ही करके सबको देखेंगे। चलिए तो स्टार्च का सबसे पहले फार्मूला जान लीजिए। बहुत सिंपल सा फार्मूला आपको पता है, C six H ten O five और ब्रैकेट बंद और बाहर एन। एन का मतलब ये कि ये संख्या कितनी चलती जाएगी वो हमें पता नहीं है। आपको भी पता है कि बहुत सारे मोनोमर मिलकर, ठीक है, पॉलीमर का फॉर्मेशन करते हैं, यानी कि पॉलीसैकेराइड का फॉर्मेशन करते हैं, यानी कि स्टार्च का फॉर्मेशन करते हैं। दूसरी बात आपको पता है कि स्टार्च क्या है, स्टार्च एक स्टोरेज होमोपॉलीसेकेराइड है। तीसरी बात, ये जो आपका स्टार्च है वो अल्फ़ा डी ग्लूकोज के पॉलीमर से, बहुत सारे अल्फ़ा डी ग्लूकोज से मिलकर बना होता है, ये भी पता है। इसमें टू टाइप्स के कंपोनेंट पाए जाते हैं, या कह सकते हैं कि दो तरीके के कंपोनेंट के मिलने से स्टार्च का फॉर्मेशन होता है। एक आपका एमाइलोज, दूसरा आपका एमाइलोपेक्टिन। एक एमाइलोज और एक आपका एमाइलोपेक्टिन। अब इन दोनों के स्ट्रक्चर को देख लेंगे तो हमारा मतलब हो गया कि हमने स्टार्च को देख लिया। देखिए जो आपका एमाइलोज है ये अनब्रांच्ड पॉलीसैकेराइड होता है। अनब्रांच मतलब इसमें शाखाएं नहीं बनती है, ये एक चैन के समान होता है, एक सीधी श्रृंखला में चलता है, ठीक है। और जो आपका एमाइलोपेक्टिन है ये ब्रांच पॉलीसैकेराइड है, इसमें शाखाएं बनेंगी, जब आप देखेंगे तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। वैसे ही आपके एमाइलोज में आपका अल्फ़ा वन फोर, ठीक है, अल्फ़ा वन फोर बॉन्ड प्रेजेंट होता है, और जो आपका एमाइलोपेक्टिन है इसमें अल्फ़ा वन फोर और अल्फ़ा वन सिक्स बॉन्ड प्रेजेंट होता है। और ये बॉन्ड कैसे बनता है अभी आपको समझ में आ जाएगा, ये सिर्फ आपको बता दिया गया है। जब आप एमाइलोज और एमाइलोपेक्टिन के स्ट्रक्चर को देखेंगे वहाँ पे ये बॉन्ड कैसे बन रहा है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो आइए अब स्ट्रक्चर को देखते हैं। देखिए आपको पता है कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया कि अल्फ़ा डी ग्लूकोज और अल्फ़ा डी ग्लूकोज के मॉलिक्यूल जब कंबाइन होंगे तो ही आपका ये आपका बनेगा एमाइलोज या कह लीजिए स्टार्च, ठीक। तो देखिए ये है आपका अल्फ़ा डी ग्लूकोज का स्ट्रक्चर, ये भी है आपका अल्फ़ा डी ग्लूकोज का स्ट्रक्चर। आपको यही स्ट्रक्चर को अपने दिमाग में बैठाना है, आपकी काफ़ी चीज़ें सिंपल हो जाएगी। अब देखिए ये स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर, ठीक है, इनके बीच में बॉन्ड बना था, आपको पता है कौन सा बॉन्ड बना था, अल्फ़ा वन फोर बॉन्ड बना था। कैसे बना था वो समझिए। इनके बीच में यहाँ से एक H और यहाँ से ओ एच, ठीक है, यहाँ से एक H और यहाँ से ओ एच आपस में कंबाइन होके वाटर के मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से एक वाटर का मॉलिक्यूल रिलीज़ होता है और उस वाटर के मॉलिक्यूल के रिलीज़ होने की वजह से यहाँ पर एक बॉन्ड बन जाता है और वही बॉन्ड आपका कहलाता है अल्फ़ा वन फोर बॉन्ड। अब क्या क्यों अल्फ़ा वन फोर कहला रहा है, वन फोर क्यों कहला रहा है वो समझिए।
देखिए ये आपका पहला कार्बन है और ये आपका चौथा कार्बन है। आपको गिनती करके बता देना, ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, और ऐसे ही यहाँ पे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां। तो जो आपके वाटर के मॉलिक्यूल रिलीज़ हुए हैं और जो इनके बीच में बॉन्ड बना है, इस अल्फ़ा डी ग्लूकोज और इस अल्फ़ा डी ग्लूकोज के बीच में जो बॉन्ड बना है वो कौन से कौन से वाले कार्बन के नंबर के पास बना है। तो देख लीजिए, एक पहला कार्बन और यहाँ से चौथे कार्बन, पहले कार्बन और चौथे कार्बन के बीच में ये बॉन्ड बना है, इसी वजह से इसका नाम अल्फ़ा वन फोर बॉन्ड बना है और यही नाम आपको बताया गया जो आपको पहले भी बता चुके हैं। और यहाँ से एक वाटर का मॉलिक्यूल रिलीज़ हुआ है जो आपको हमने पहले बता दिया है। तो जब यहाँ से वाटर का मॉलिक्यूल रिलीज़ हो जाता है उसके बाद का फिगर देखिए ये है, ठीक। यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ से जब ओ OH मतलब एच टू ओ यानी कि एक H और एक ओ OH हट जाएगा तो क्या बचेगा, सिर्फ O बचेगा। तो इस तरीके से O के बीच में ऐसे बॉन्ड बन जाता है और ऐसी ही श्रृंखला बार-बार बनती जाती है, बनती जाती है और यही चैन आगे तक चलता रहता है। आपको बात समझ में आ गई होगी। आप चाहे तो डायरेक्ट स्ट्रक्चर बना सकते हैं किसका, स्टार्च का, क्योंकि उसका भी एक सिंपल सा स्ट्रक्चर बनता है जहाँ पे आप इसके डायरेक्ट स्ट्रक्चर को बना देंगे, आपका काम हो जाएगा। वो भी मैं आपको एक स्टार्च का स्ट्रक्चर बना के दे दूंगा, लेकिन जान लीजिए वो पूरा स्ट्रक्चर नहीं है। वैसे पूरा तो कोई भी स्ट्रक्चर नहीं है क्योंकि आपको पता ही है, क्योंकि इनकी संख्या तो हमें पता नहीं है, इसीलिए हम एन लिखते हैं। एन मतलब जो भी नंबर होगा जहाँ तक जा सकते हैं वहाँ तक, ठीक है, तो इसीलिए एन लिखते हैं। लेकिन एक नॉर्मल आपको स्ट्रक्चर मैं बता दूंगा जो स्टार्च का होता है, जो आप बना सकते हैं। लेकिन जो एक सही स्ट्रक्चर है वो ये है कि पहले आप एमाइलोज और एमाइलोपेक्टिन का बनाएंगे तो जाके आपका स्टार्च का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, क्योंकि इनसे ही मिलकर आपका स्टार्च बना होता है। चलिए अब एमाइलोपेक्टिन को देखते हैं। आपको भी पता है कि कुछ नहीं है, वैसे ही काम है, आपने वैसे ही अल्फ़ा डी ग्लूकोज का फिर से फिगर बना लेना है, ठीक है। दो अल्फ़ा डी ग्लूकोज का नॉर्मल फिगर बना लीजिए, क्योंकि आपको पता है कि ये क्या होती है, ये आपकी ब्रांच्ड पॉलीसैकेराइड है। तो एक अल्फ़ा डी ग्लूकोज के साथ एक ब्रांच में जोड़ दीजिए, एक ब्रांच जोड़ दीजिए। तो नॉर्मली कह सकते हैं हम कि आपके अल्फ़ा डी ग्लूकोज की आपने चार फिगर बना लेनी है। कितनी? कुल चार फिगर आपने अल्फ़ा डी ग्लूकोज की बना लेनी है। जो आपका थर्ड वाला है उससे एक ब्रांच ब्रांच बनाने के लिए हम उससे एक और अल्फ़ा डी ग्लूकोज जोड़ देंगे। चूँकि ऐसे ही ये रहता है तो हमने ये काम कर दिया, ठीक। अब बात समझते हैं, सेम कंडीशन है, कोई नई चीज़ नहीं है, वही चीज़ होगा। यहाँ से।
एक H और एक OH, अ, जो मॉलिक्यूल है वो आपस में कंबाइन होके वाटर के मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन कर लेंगे और यहाँ से एक वाटर का मॉलिक्यूल रिलीज़ होगा, ठीक है। तो जैसे ही वाटर का मॉलिक्यूल रिलीज़ हुआ तो यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे सिर्फ बचा O, ठीक है। तो इस तरीके से इस अल्फ़ा डी ग्लूकोज और इस अल्फ़ा डी ग्लूकोज के बीच में O के द्वारा बॉन्ड बन जाएगा। और ये बॉन्ड कित कौन से कौन से कार्बन के बीच में बन रहा है, तो आपको भी पता है कि पहले कार्बन और चौथे कार्बन के बीच में बन रहा है। तो इसी वजह से यहाँ पे alpha one four bond present होता है, ठीक। कॉन्सेप्ट क्लियर, बिल्कुल क्लियर ना। चलिए सेम कंडीशन यहाँ पे है, वैसे ही इस अल्फ़ा डी ग्लूकोज और इस अल्फ़ा डी ग्लूकोज से भी यही काम होता है, एक H और, अ, एक OH मॉलिक्यूल आपस में कंबाइन होकर वाटर के मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन कर लेते हैं और इस तरीके से वाटर का मॉलिक्यूल रिलीज हो जाता है। तो यहाँ पे क्या बचता है, सिर्फ O बचता है, फिर ये इनके बीच में बॉन्ड बन जाता है, यानी कि एक तरीके से ये अल्फ़ा डी ग्लूकोज और ये अल्फ़ा डी ग्लूकोज आपस में जुड़ जाते हैं, कंबाइन हो जाते हैं और यहाँ पे भी वही बॉन्ड बनेगा एक और चार, ठीक है, मतलब alpha one four bond present होता है और ऐसे ही ये सीरीज चलती जाती है। अब बात आती है थोड़ी सी ब्रांच वाले की, देख लीजिए ब्रांच वाले में भी क्या होता है, यही चीज़ होती है, सेम कंडीशन है। यहाँ से एक H का मॉलिक्यूल, यहाँ से OH का मॉलिक्यूल आपस में कंबाइन होते हैं, ठीक है। एक H का मॉलिक्यूल एक OH का मॉलिक्यूल आपस में कंबाइन होते हैं और इस तरीके से क्या होता है, यहाँ पे भी वाटर का मॉलिक्यूल बनता है, ये भी वाटर रिलीज हो जाता है और इस तरीके से यहाँ पे भी ये आपस में जुड़ जाते हैं। बस फ़र्क ये है कि यहाँ पे जो बॉन्ड बनता है वो अल्फ़ा वन सिक्स बनता है। क्या देख लीजिए, ये आपके छठवें कार्बन से जुड़ा हुआ है, ये पहला कार्बन, ये आपका छठवां कार्बन, आपको लिखा हुआ भी दिखाई दे रहा है, तो ये आपके छठवें कार्बन से जुड़ा हुआ है, इस वजह से यहाँ पे alpha one six bond present होता है। यही छोटी सी छोटी सी बात थी जो आपको खटक सकती है और यही चीज़ आपको यहाँ पे बताई गई है। मैंने आपको नॉर्मली बता दी कि ये हो गया, ये जब वाटर के मॉलिक्यूल रिलीज़ हो जाते हैं तब आपका ऐसा फिगर हो जाता है, फिर जब यहाँ पे वाटर के मॉलिक्यूल रिलीज होते हैं तब ऐसा फिगर हो जाता है, फिर जब यहाँ से वाटर के मॉलिक्यूल रिलीज़ हो जाते हैं तब आपका ऐसा फिगर हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें आराम से समझ में आ गई होंगी। चलिए अब हम अपने दूसरे स्टोरेज पॉलीसैकेराइड को देखते हैं, वो है आपका ग्लाइकोजन। और इसके फिगर में भी कोई ऐसी खास बात नहीं है जो आपको कठिन लगे। मैंने आपको बताया ना कि सब आपको एक चीज़ पकड़ना है कि अल्फ़ा डी ग्लूकोज का फिगर आपने पकड़ लेना है, चाहे पकड़ लीजिए और चाहे याद कर लीजिए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। वैसे तो नॉर्मली वो फॉर्मूला लोगों को पता होता है, लेकिन अगर नहीं पता है तो उसको एक बार रट्टा मार लीजिए, क्योंकि उसकी वजह से आपकी काफ़ी चीज़ें सिंपल हो जाएंगी और प्रैक्टिस से क्या कुछ नहीं मिल जाता, ये तो बहुत छोटी सी चीज़ है, ठीक है। तो ये आपकी प्रॉब्लम चलेगी नहीं, क्योंकि मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। खासकर लोग ये टॉपिक छोड़ देते हैं, छोड़ के निकल लेते हैं, भाग जाते हैं कि अरे चलो जाने दो, ये यादें नहीं होना है, ये इतना सारा फिगर कौन बनाएगा, ये स्ट्रक्चर नहीं याद होगा, कुछ है ही नहीं भैया।
कुछ है ही नहीं, कुछ गिने चुने पॉइंट है जो याद रख लेने हैं। उसके बाद आपको ये चीज़ें ऐसे ही सिंपल हो जाएंगी, बहुत सिंपल हो जाएंगी। चलिए Glycogen को देखिए, इसमें भी कुछ नहीं है, सेम कंडीशन, ये भी आपका स्टोरेज होमोपॉलीसैकेराइड होता है। आपको पता ही है कि ये हम लोगों के अंदर या कह सकते हैं कि एन-, एनिमल के अंदर पाया जाता है और इसको एनिमल स्टार्च भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि जिस तरीके से जो काम आपका प्लांट में स्टार्च करता है वही काम हमारे अंदर Glycogen करता है, तो इसी वजह से इसे एनिमल स्टार्च कहते हैं। ठीक, तीसरी बात, इसमें भी वही अल्फ़ा डी ग्लूकोज से मिल मिलकर ये आपका Glycogen का फॉर्मेशन होता है। इसमें भी आपका वही अल्फ़ा वन फोर और alpha one six bond present होता है। कौन कौन सा? अल्फ़ा वन फोर और अल्फ़ा वन सिक्स। अभी ये इतना सुनते ही आपके मन में खटकना चाहिए कि अरे अभी अभी तो हम जो एमाइलोपेक्टिन पढ़ के आए हैं उसमें भी तो यही चीज़ हुई थी। तो बस जो फिगर उसका आपने देखा है वही फिगर होता है। एक बार मैं समझा दूंगा ताकि आपको और क्लियरिटी मिल जाए। एक तरीके से आपको एमाइलोपेक्टिन की भी क्लियरिटी मिल जाएगी और साथ-साथ Glycogen की भी क्लियरिटी मिल जाएगी। तो जब इस तरीके का दो बॉन्ड बन रहा है तो आप ये भी समझ गए होंगे कि इसमें भी ब्रांचेस बनेंगी। ठीक है, बिल्कुल सही समझें, इसमें भी ब्रांच का फॉर्मेशन होता है। ये एक सीधी रेखा में ही नहीं चलेंगे, ध्यान रखिएगा, इसमें भी ब्रांच का फॉर्मेशन होता है। आइए एक बार आपको फिर से फिगर्स, अ, एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे भी कंडीशन सेम है, बहुत सारे मोनोमर मिलके आपके बहुत सारे कह सकते हैं कि मोनोसैकेराइड मिलके ही इनका फॉर्मेशन करते हैं। उनकी संख्या क्या है हमें पता नहीं होता है, तो इनके भी फॉर्मूले के लास्ट में एन ही होता है, सेम कंडीशन है, तो इस वजह से इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसे ही आपको अल्फ़ा डी ग्लूकोज के ऐसे ही आपको चार फिगर बना लेने हैं। एक फिगर आपको ब्रांच वाला बना लेना है तो उसको थर्ड वाले से जोड़कर आप ब्रांच के टाइप में बना दीजिए, क्योंकि ये शाखा के तौर पे गई है और ऐसे ही ये बढ़ता जाएगा। ऐसा नहीं है कि ये यहीं पे ये फिगर आपका यहीं पे ख़त्म नहीं हो गया, चूँकि हम उतना सारा बनाते नहीं हैं, नॉर्मली हम छोटा सा बना के एक्सप्लेन करते हैं। आप ऐसा मत समझिए कि ये फिगर यहीं पर ख़त्म हो गया, ये प्रक्रिया ऐसे ही डॉट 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 कर दीजिए, आगे चलती रहती है, ऐसे ये भी आगे चलता रहता है, ये जुड़ते रहते हैं, बनते रहते हैं, जुड़ते रहते हैं, बनते रहते हैं। ठीक है, तो अब सुनिए, सेम कंडीशन, यहाँ से एक H का मॉलिक्यूल, यहाँ से एक OH का मॉलिक्यूल आपस में कंबाइन होते हैं और आपका H2O का फॉर्मेशन कर लेते हैं, यानी कि पानी का मॉलिक्यूल बन जाता है और इस तरीके से इनके बीच में बॉन्ड बन जाता है। यहाँ पे एक ही O बचता है, तो इस तरीके से ये आपस में कनेक्ट हो जाते हैं। चूँकि ये पहला कार्बन है, ये चौथा कार्बन है, तो इसीलिए इनके बीच में क्या बन जाता है, वन फोर, ठीक है, alpha one four bond present होता है। वैसे ही यहाँ पे भी alpha one four bond present होता है। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे भी बता दिया, यहाँ पे भी वाटर के मॉलिक्यूल रिलीज होते हैं, एक O बच जाता है, फिर वो O और ये इनके बीच में बॉन्ड बन जाता है। बॉन्ड कहाँ कहाँ पे बन रहा है, पहले कार्बन और छठवें कार्बन के साथ बॉन्ड बन रहा है, तो इसी वजह से इसका नाम हो जाता है अल्फा वन सिक्स बॉन्ड। यही सिंपल सी बात थी, हमने आपको समझा दी, वही चीज़ यहाँ पे आपको बताई गई है।
सो आप बात समझ गए होंगे। अब बात करते हैं सेलुलोज की, ठीक है, जो कि क्या है, एक स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड है। तो देखिए सेलुलोज में कुछ खास नहीं है, आपको बता ही दिया कि आपका स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड होता है। इसमें क्या होता है, ये बहुत सारे बीटा डी ग्लूकोज पॉलीमर से मिलकर बना होता है, ठीक है। जैसे वो अल्फा से बना रहता था, ये बीटा डी ग्लूकोज से मिलकर बना होता है, यही सिंपल सी बात है। और इसमें beta one four bond present होता है, और कैसे रहता है वो तो आपको बात समझ में आई गई होगी कि पहले और चौथे कार्बन से मिल, अ, मतलब जुड़ा रहता है, तो इसी वजह से ये चीज़ होती है। आइए मैं आपको समझा दे रहा हूँ, थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दे रहा, कहानी खत्म हो जाएगी। इसका एक चीज़ आपको खटकनी चाहिए, जो कि खटकेगी भी आपको, कि ये बीटा डी ग्लूकोज क्या है। अब तक तो अल्फा था, बीटा पे आ गया। देखिए अल्फा और बीटा डी ग्लूकोज में कुछ अंतर नहीं होता है। ये जो आपका पहले कार्बन से जुड़ा एच और ओ एच है ना, बस इनकी स्थिति बदल जाती है। अब जो आप बीटा डी ग्लूकोज देख रहे हैं, यहाँ पे सिर्फ इतना हुआ है कि जो पहले कार्बन से जुड़ा हुआ H और OH है, इसकी कंडीशन सिर्फ बदल गई है। यहाँ पे ये OH ऊपर चला गया है, H नीचे आ गया है। और आपने ध्यान किया होगा अगर अल्फ़ा डी ग्लूकोज में तो किया होगा, यहाँ पर ध्यान कर लीजिए, यही छोटा सा अंतर होता है और कुछ नहीं होता है। वैसे ही यहाँ से एक H और यहाँ से एक OH आपस में कंबाइन होकर वाटर के मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन कर लेते हैं और ये वाटर का मॉलिक्यूल रिलीज हो जाता है और इस तरीके से O और इनके बीच में, आ, एक तरीके का बॉन्ड बन जाता है और ये आपके पहले कार्बन और चौथे कार्बन से जुड़े हुए हैं, इसी वजह से इसका नाम बीटा वन फोर बॉन्ड पड़ जाता है। और यही नॉर्मल सी चीज़ होती है। यहाँ पे आपको दिखाया भी गया है कि किस तरीके से ये बॉन्ड बना है, पहले और चौथे कार्बन से जुड़ा है और इनके बीच में बॉन्ड बन गया और यही बॉन्ड आपका कहलाता है बीटा वन फोर बॉन्ड। तो बस आज की बात खत्म। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। कोई डाउट होगा तो हमसे पूछ लीजिएगा, हम हैं ही, आपको फिर से एक्सप्लेन कर देंगे। और यही था आपका पॉलीसैकेराइड, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछने के चांसेस भी है, आता भी है और आया हुआ भी है। सो बहुत मेहनत वाली चीज़ नहीं है, ज़रा सा ध्यान देंगे, बहुत सिंपल है, हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, टाटा बाय बाय। और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो वीडियो को लाइव देखा करिए, यही मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।